XCF क्या होता है पहले? Highest common factor अबसे बड़ा common factor आज हमें एक धमागेदार ट्रिक देखेंगे XCF की आज हमें XCF की एसी शॉट का ट्रिक बताऊ है या पहीं एक सेकेंड में आंसर बता देगे Hello students, welcome back to my channel Mrs. Shikshawali अगर मेरे वीडियो को first time देख रहे हैं प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आज का हमारा टॉपिक है HCF शॉट कर्ट ट्रिक तो आए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो Yes, आज ये क्या है? ये है कोल्ड रिंग की कैन और ये है चकले क्या है? आज कुई पाटी है क्या कोल्ड रिंग का चकले पाटी मेली है आज हमें एक धमाके दार ट्रिक देखेंगे HCF की अब इस पहले मेरा एक क्वेशन अगर मैं आप से कहूं कितने लोगों को आप equally cold drink और चॉकलेट दे पाएंगे पूरी पूरी देना है यह नहीं कहें मैं माधी कर लेंगे पूरी पूरी चीज कितने लोगों को दे पाएंगे अब 6 लोगों को आप cans दे दी एक can मिल जाएगी और दो चॉकलेट मिल जाएगी ठीक है यह तो छोटी amount ही आपने खटाक से बता दिया कि 6 लोगों में equally बढ़ जाएगी एक एक can ले लेंगे दो दो चॉकलेट लेंगे कितनी cans है एक दो तीन चार पाच्छे ठीक चॉकलेट कितनी है एक दो तीन चार पाच्छे साथ आट नो दस गया बारा ठीक है हो गया अब अगर मैं आपसे कहूं बहुत बड़ी क्वांडिटी है कोई तब आप कैसे बताएंगे मैं HCF की ऐसी शॉट का ट्रिक बताओं या पहीं एक सेकंड में आंसर बता देंगे HCF क्या होता है पेले हाइस्ट कॉमन फैक्टर सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर क्या करते है ट्रडिशनल मेथट में जिखो इसी का मैं बता रही हो आपको ट्रडिशनल मेथड क्या है 6 कैंड़ेशन निकालो फैक्टरिजेशन करो ट्री जा ठीजा घ्टीजा बारा चॉकलेट के फैक्टर करो 2 6s are, 2 3s are, 3 1s are, ठीक है? क्या हुआ? 6 के क्या factor हुए? 2 and 3 12 के क्या हुए? 2, 2, 3 Common factor, common factor Common क्या है? 2 Common क्या है? 3 तो हमारा answer क्या है? HCF क्या है हमारा? HCF आया? 2 Common factor क्या है? 2 और क्या है? 3, 2 2 x 3, 6, हमने तो पहले बता दिया था कि 6 लोगों में बटेगी can और chocolate अब हम देखते हैं यह तो traditional method है, अगर आपको traditional method सीखना है, तो मेरा एक video है, आप लोग देख सकते हैं, आज मैं आपको shortcut trick बताऊंगी कि अगर 2 numbers हैं 3 numbers है, 4 numbers है, तो उनका H.E.F. shortcut trick से कैसे निकालते हैं तो देखते हैं first question पहले छोटा से एक्जांबल लेते हैं ठीक है, दो number है, छोटे छोटे हैं अभी बड़े पर जाएंगे step by step, चीक क्या करना होता है, इसका H.C.F. निकालना है, traditional method आप देख लेंगे, देख लेंगे trick देखिए, इन दोनों number के भी का difference क्या है 4, 4 difference है अब आपको क्या देखना है कि ये जो 4 है, वो इन दोनों number को completely divide कर रहा है, completely divide मतलब remainder 0 ठीक है, तो इन दोनों numbers को completely divide अगर कर रहा है, तो हमारा HCF क्या है, 4 हो गया, जादू अब अगला question देखते है ठीक है, इन नंबर है, अब क्या करेंगे, कुछ ने करेंगे इन दोनों के बीच का difference देखो, 3 इन दोनों के बीच का difference देखो, 6 अब क्या करेंगे, इन दोनों में से जो भी छोटा नंबर है, छोटा क्या है 3, 3 से देखो 3 से क्या ये तीनों नंबर completely divide हो रहे हैं, 3, 4's are 12, 3, 5's are 15 3, 7's are 21, बस HCF आगया 3 अभी वो case भी बताऊंगी जिसमें completely divide नहीं होंगे have patience now see this इसमें और इसमें कितना difference है 20, इसमें और इसमें कितना difference है 15, आप देखो छोटा नंबर क्या है 15 ठीक है, क्या 15, 50 को divide कर रहा है, नहीं कर रहा है 15, 70 को कर रहा है 15, 70, बताओ 15, 6's are देख लो 15, 5's are, 5, 5's are 25, 75, नहीं कर रहा है फिर 15, 85 को भी नहीं कर रहा है 15, 6's are क्या होता है 90, 5, 6's are, 90 तो 15 नहीं कर रहा है अब इस case में क्या करेंगे smallest number है 15 15 को further factor करो 15 के factor क्या होगे 15 के factor होगे 3, 5, 1 I hope आप समझ गए 15 के factor क्या है 3, 5, 1 अब क्या करना है 3 से देखो 1 को छोड़ दो 1 तो हर एक का common factor होता है ठीक है 3 से पहले चेक करो क्या 50 डिवाइड हो रहा है 3 से 3 से 50 को डिवाइड करो 3, 1's are 3 20, नहीं हो रहा है छोड़ दो 5 से चेक करो 5 से 3 नंबर डिवाइड हो रहे completely हो रहे 5, 10 जा हो जाएंगे ठीक है 5 से जड़ा डिवाइड करो 3 नंबर हो गए तो हमारा HCF क्या आ गया 5 समझ गए जब आपका smallest नंबर से directly डिवाइड ना हो रहे हो तो क्या करो उसके भी factor करो फिर उसके factor से चेक करो कि कौन सा ऐसा नंबर है जिससे completely divide हो रहा है जो जिससे हो रहा है वही हमारा HCF है I hope आप समझ गए अब देखते हैं अगिला question अब देखो बहुत important question है 13, 23, 25, 28 ठीक है यहाँ पर दिपो क्या difference है 10 का difference है यहाँ पर क्या difference है 2 का difference है यहाँ पर क्या difference है 3 का difference है ठीक है अब क्या करना है वही करना है मैं सबसे छोटा देखना है सबसे छोटा क्या है 2 क्या 2 सारे नंबर को completely divide कर रहा है नहीं कर रहा है इस case में हम क्या करेंगे HCF जो हमारा आएगा हो आएगा 2 मैंने क्या का था कि further factor करो 2 के factor क्या होंगे 2 into 1 2 किसी भी नंबर को divide नहीं कर रहा है लेकिन 1 सब को कर रहा है factor 1 is the common factor of all the numbers तो इस case में answer होगा 1 HCF is 1 याद करो last question में 3 आ गया था तो हमने 3 लिया था फिर sorry 5 आ गया था तो हमने 5 लिया था इस वाले question में 2 नहीं कर रहा है तो क्या करेगा 1 करेगा HCF is 1 calculate करो traditional method से 1 ही आएगा I hope आप समझ गए बहुत ultimate trick है कितने भी numbers हो कोई भी number हो आप कर लेंगे अब बारी है आज की ultimate math fact की So today's math fact is HCF is also called greatest common divisor या फिर greatest common measure HCF को क्या करते है highest common factor या फिर greatest common divisor या फिर greatest common measure Confused नहीं होना All are same Isn't it interesting? So in this I have told you ultimate trick of HCF Last video में LCN की ultimate trick बताई थी दोगो वीडियो वाच की तियो master बन चाहिए Thank you, bye-bye Happy learning Thank you for watching my video Please like, comment and subscribe my channel and also press the bell icon for the notification Bye-bye Happy learning Peace